C I E T N C E R T द्वारा प्रस्तुत है। कक्षा नौ के लिए उर्दू की पाठ्यपुस्तक नवाए उर्दू भाग एक। आइए सुनते हैं नवाए उर्दू भाग एक का अठारहवां सबक।
मोहम्मद इकबाल, सफ़ा नंबर एक सौ तिरपन। तारुफ़ शायर मोहम्मद इकबाल 1877 ईस्वी से 1938 ईस्वी तक। अल्लामा डॉक्टर मोहम्मद इकबाल सियालकोट में पैदा हुए। उन्होंने सियालकोट ही में इम्तियाज़ के साथ एंट्रेंस का इम्तिहान पास किया, फिर लाहौर में आला तालीम पाई। कुछ दिन बाद वो यूरोप गए और इंग्लिस्तान से कानून की और जर्मनी से फ़लसफ़े में डॉक्टरेट की डिग्री हासिल की। इब्तिदाई तालीम के ज़माने ही से इकबाल शेर कहने लगे थे। इकबाल ने शायरी की इब्तिदा गज़ल से की और दाग से इस्लाह ली। आगे चलकर इन्होंने अपनी शायरी को अपने पैगाम और फ़िक्र के इजहार का ज़रिया बनाया। वो हरकत व अमल और ख़ुदी की तालीम देते हैं और इन खूबियों को इंसानियत की बका के लिए ज़रूरी समझते हैं। उनके कलाम में मौसीक़ियत और ज़ोर बयां है। इन्होंने लफ्ज़ों के इंतखाब में बड़ी हुनरमंदी का सबूत दिया है, इसीलिए उनके अशार में खुश आहंगी बहुत है। उर्दू में उनके मजमुए बांगे दरा, बाले जिब्राइल, ज़रब कलीम और अरमगान हिजाज़ हैं। फ़ारसी में उनकी शायरी के कई मजमुए शाये हुए हैं। इकबाल को बीसवीं सदी का सबसे बड़ा हिंदुस्तानी शायर कहा जा सकता है। इन्होंने हिंदुस्तानियों और ख़ासकर हिंदुस्तानी मुसलमानों को ज़हनी और तहज़ीबी ग़ुलामी से आज़ाद कराया और यूरोप के उलूम से मरूब होने के बजाय यूरोप से इस्तिफ़ादा करना सिखाया और ये बताया कि यूरोप की तहज़ीब मादा परस्ती और बेइंसाफ़ी पर मबनी है और उसे बहुत जल्द ज़वाल आ जाएगा। इकबाल की शायरी में फ़लसफ़ा, तग़ज़्ज़ुल, ड्रामा, पैगाम अमल और मज़हब इस्लाम सब इस तरह घुल मिल कर एक हो गए हैं कि वो अपनी तरह की बेनज़ीर चीज़ बन गई है। सफ़ा नंबर एक सौ चौवन। Ek Aarzoo, शायर मोहम्मद इकबाल।
दुनिया की महफिलों से उकता गया हूँ या रब। क्या लुत्फ़ अंजुमन का जब दिल ही बुझ गया हो।
शोरिश से भागता हूँ, दिल ढूंढता है मेरा। ऐसा सुकूत जिस पर तकरीर भी फिदा हो। मरता हूँ खामोशी पर, ये आरज़ू है मेरी। दामन में कुह के एक छोटा सा झोंपड़ा हो। आज़ाद फ़िक्र से हूँ, अज़लत में दिन गुजारूं। दुनिया के गम का दिल से कांटा निकल गया हो। लज़्ज़ते सरोद की हो, चिड़ियों की चहचहों में, चश्मे की शोरिशों में बाजा सा बज रहा हो। गुल की कली चटक कर पैगाम दे किसी का, सागर जरा सा गोया मुझको जहाँ नुमा हो। हो हाथ का सिरहाना, सब्जा का हो बिछौना, शर्माए जिससे जलूत खलूत में वो अदा हो। मानूस इस कदर हो सूरज से मेरी बुलबुल,
नन्हे से उसके दिल में।
खटका न कुछ मेरा हो। सफ बांधे दोनों जानिब बूटे हरे हरे हों, नदी का साफ पानी तस्वीर ले रहा हो। हो दिल फरेब ऐसा कोहसार का नजारा, पानी भी मौज बनकर उठ उठ के देखता हो। आगोश में ज़मीं की सोया हुआ हो सब्जा, फिर फिर के झाड़ियों में पानी चमक रहा हो। पानी को छू रही हो झुक झुक के गुल की टहनी, जैसे हसीन कोई आईना देखता हो। मेहंदी लगाए सूरज जब शाम की दुल्हन को, सुर्खी लिए सुनहरी हर फूल की कबा हो। रातों को चलने वाले रह जाएँ थक के जिस दम, उम्मीद उनकी मेरा टूटा हुआ दिया हो। बिजली चमक के उनको कुटिया मेरी दिखा दे, जब आसमां पे हर सू बादल घिरा हुआ हो। पिछले पहर की कोयल वो सुबह की मुअज़्ज़न, मैं उसका हम नवा हूँ, वो मेरी हम नवा हो। कानों पे हो न मेरे दैरो हरम का एहसान, रोज़न ही झोपड़ी का मुझको सहर नुमा हो। फूलों को आए जिस दम शबनम वज़ू कराने, रोना मेरा वज़ू हो, नाला मेरी दुआ हो। इस खामोशी में जाएँ इतने बुलंद नाले, तारों के काफिले को मेरी सदा तरा हो। हर दर्दमंद दिल को रोना मेरा रुला दे, बेहोश जो पड़े हैं शायद उन्हें जगा दे। बेहोश जो पड़े हैं शायद उन्हें जगा दे।
सफ़ा नंबर 155 मश्क। लफ्ज़ मानी। शौरिश,
शोर गुल उथल पुथल,
सकूत,
खामोशी,
तकरीर,
बयान बात,
उज़लत,
तन्हाई गोशा,
सरोद,
गाना नगमा,
जहाँनुमा,
जिसमें या जिससे तमाम दुनिया नज़र आए।
जलूत,
महफिल लोगों की मौजूदगी,
खलूत,
तन्हाई,
दिल फरेब,
दिल को लुभाने वाला मनमोहन,
कबा,
पोशाक,
हमनवा,
हम आवाज़,
रोज़न,
सुराख रोशनदान,
सहरनुमा,
सुबह का दीदार कराने वाला,
नाला,
फरियाद रोने की आवाज़।
दरा।
काफिले के रवाना होने से पहले बजने वाला घंटा, जरस।
सफ़ा नंबर 156 गौर करने की बात।
किसी शेर या शेर के किसी मिसरे में दो मुतज़ाद अल्फाज के इस्तेमाल को सनत तज़ाद कहते हैं। इस नज़्म में कई अशार ऐसे हैं जिनमें दो मुतज़ाद अल्फाज आए हैं, जैसे शौरिश से भागता हूँ दिल ढूंढता है मेरा, ऐसा सकूत जिस पर तकरीर भी फिदा हो। हो हाथ का सिरहाना, सब्जा का हो बिछौना, शर्माए जिससे जलूत खलूत में वो अदा हो।
जहाँ नुमा एक मुरक्कब है, जो जहाँ बमानी दुनिया और नुमा बमानी दिखाने वाला से मिलकर बना है। जब दो मुख्तलिफ़ अल्फाज एक साथ मिलकर तरकीब बनाते हैं तो उसे मुरक्कब कहते हैं।
शेर में किसी तारीख़ी वाक़िए, मशहूर शख्सियत या शय का ज़िक्र किया जाए तो उसे सनत तलमीह कहते हैं। सागर ज़रा सा गोया मुझको जहाँ नुमा हो, इस मिसरे में सनत तलमीह का इस्तेमाल किया गया है। कहते हैं कि कदीम ईरानी बादशाह जमशेद के पास एक प्याला था, जिसमें वो पूरी दुनिया को देख लेता था। यहाँ कुल्ली को इस्तारातन सागर के माने में इस्तेमाल किया गया है और सागर के लिए जहाँ नुमा की तलमीह से मदद ली गई है।
सफ़ा नंबर एक सौ सत्तावन। सवालों के जवाब लिखिए। सवाल नंबर एक।
शायर ने तन्हाई की क्या खूबियाँ बयान की हैं, वजाहत कीजिए।
सवाल नंबर दो।
पहाड़ के दामन में वो कौन सी चीज़ें हैं जिनमें शायर को ख़ास दिलचस्पी है?
सवाल नंबर तीन।
शायर की आरज़ू के मुताबिक रात के मुसाफिरों की उम्मीद क्या होगी?
सवाल नंबर चार।
आखिरी शेर में शायर क्या बात कहना चाहता है?
अमली काम।
नज्म Ek Aarzoo बुलंद आवाज़ से पढ़िए।
इकबाल के मजमुए बांगदरा में कई नज़में बच्चों के लिए हैं। आप उन नज़मों को तलाश करके पढ़िए।
दिए गए अशार का मफहूम अपने अल्फाज में बयान कीजिए। पिछले पहर की कोयल वो सुबह की मुअज़्ज़न, मैं उसका हमनवा हूँ, वो मेरी हमनवा हो। कानों पे हो न मेरे दैरो हरम का एहसान, रोज़न ही झोपड़ी का मुझको सहर नुमा हो। मेहंदी लगाए सूरज जब शाम की दुल्हन को, सुर्खी लिए सुनहरी हर फूल की कबा हो।
नज़्म से ऐसे दो अशार लिखिए जिनमें तशबीह का इस्तेमाल हुआ हो।
दिए गए अल्फाज को अपने जुमलों में इस्तेमाल कीजिए। जहांनुमा, सहरनुमा, हमनवा, दिल फरेब, जलूत, खलूत।
इसी के साथ नवाए उर्दू भाग एक का अठारहवां सबक यहाँ ख़त्म हुआ। इसके बाद सबक उन्नीस आता है। प्रस्तुति C I E T N C E R T New Delhi, Bharat.